मैं सुमन। आज हम बात करेंगे कि हम react में excel file को कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम आ, उसमें हम देखेंगे कि styles कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं या फिर styles के साथ में इमेजेस भी कैसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने जो वीडियो डाली थी इससे रिलेटेड reactjs में वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड थी और उसमें क्या था कि कुछ दोस्तों के मैसेज आए थे कि इसमें इमेज अगर इंक्लूड करनी हो तो कैसे कर सकते हैं। तो उस चीज़ को देखते हुए हम एक और नए पैकेज के साथ में ट्राई करेंगे जो काफ़ी हद तक उससे इजी है और ये मतलब आपके ज़्यादा काम आ सकता है। और मैंने इसको मतलब बल्क डेटा के, क्योंकि उसमें कुछ लोगों की कंप्लेंट थी कि आ, मतलब उन्होंने ट्राई किया ज़्यादा डेटा के साथ में पाँच दस हज़ार डेटा एक्सपोर्ट करने का, तो वो स्टाइलिंग चल नहीं रही थी। तो मैंने इसको आ, ये जो पैकेज है मैंने इसको ट्राई किया है ओवर फिफ्टी थ्री थाउजेंड रिकॉर्ड्स, तो ये मतलब ठीक ठाक चला। तो आज हम इसी के आ, इसी को देखेंगे। तो स्टार्टिंग के लिए मैंने एक टेबल क्रिएट किया हुआ है जिसमें मतलब कि कुछ डेटा शो हो रहा है, आईडी, टाइटल, ब्रांड, कैटेगरी, प्राइस और रेटिंग और फोटो। ठीक है, एक बटन है, एक्सपोर्ट का बटन है, और हमें इस पूरे डेटा को एक्सपोर्ट करना है with styling of header of the table, और इमेजेस भी हमें चाहिए, एक्स मतलब जो excel file एक्सपोर्ट होगी उसके अंदर में हमें इमेजेस भी चाहिए। ठीक है, और वो जैसे ही बंद यूज़र इस एक्सपोर्ट पे क्लिक करेगा, यहाँ पे अपने आप ही एक excel file डाउनलोड हो जाएगी। तो हम उसको करते हैं थोड़ा स्टेप बाय स्टेप। इसके लिए जो हम पैकेज यूज़ करेंगे वो है excel जे एस। ठीक है, तो excel जे एस हमें बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड करता है, जैसे कि इसमें सबसे पहली बात की स्टाइलिंग हो जाती है, क्योंकि शीट जे एस में आ, मेरे हिसाब से तो स्टाइलिंग के लिए कुछ पेड होता है सिस्टम, तो इसमें क्या है फ्री में अवेलेबल है। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे बहुत अच्छी लगी, जैसे फॉन्ट्स वगैरह, आप बिल्कुल ईजी तरीका है, कोई और पैकेज इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ excel जे एस ही करना है एक पैकेज और उससे काम हो जाएगा। इसके अलावा सिक्योरिटी के लिए जैसे आप देखेंगे शीट प्रोटेक्शन है, इसमें आप पासवर्ड, जैसे कई बार होता है कि फाइल पासवर्ड एनक्रिप्टेड होती है, तो इसमें हम पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें देख सकते हैं कि आपको क्या चीज़ की ज़रूरत है। तो आज जो हम यूज़ करेंगे वो करेंगे excel जे एस, और मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने इसको अपने प्रोजेक्ट में इंस्टॉलिंग के लिए लगा दिया और इसको हम अपने प्रोजेक्ट में इंपोर्ट कर लेते हैं।
ठीक है, अभी मेरे पास में एक्सपोर्ट बटन ये वाला है, अभी इस पर तो कोई इवेंट चल नहीं रहा, ठीक है। तो मैं इस पर ऑन क्लिक पे एक इवेंट ऐड कर देता हूँ। इसका नाम हम रखेंगे export excel file, ठीक है, और हम इसको मेथड को क्रिएट कर लेते हैं। अब इसके अंदर में हम क्या करेंगे, एक नई वर्कबुक क्रिएट करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास में इंस्टॉल हो गया। अब हम इसके अंदर एक नई वर्कबुक क्रिएट करेंगे, that is const workbook equal to workbook create करने के लिए हमें इसको इनिशियलाइज करना पड़ना एक्सेल जे एस को न्यू कीवर्ड के साथ में, और इसके अंदर एक मेथड होगा वो है वर्कबुक, ठीक है। ये क्या करेगा, हमें एक नई वर्कबुक क्रिएट करके दे देगा, ठीक है। अब हमें इस वर्कबुक के अंदर में एक शीट चाहिए, ठीक है, जो वर्कशीट होती है। तो इसको मैं करूँगा वर्कबुक डॉट ऐड वर्कशीट, और इसके अंदर मैं अपनी शीट का कुछ भी नाम लिख देता हूँ, जैसे मैं लिख देता हूँ माई शीट, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हैं, हो सकता है आपके पास में डायनामिक हो कोई रिक्वायरमेंट, तो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मेरे पास जो शीट होगी उसकी मुझे उसमें मुझे इमेजेस भी रखनी है, तो शीट की जो रो की हाइट होगी वो मुझे थोड़ी सी चाहिए, मतलब कि जिसमें इमेज फिट आ जाए। तो मैं क्या करूँगा, इसमें प्रॉपर्टीज़ में मतलब इसकी मैं डिफ़ॉल्ट रो हाइट कर दूँगा डिफाइन, ठीक है। तो मैं इसकी कर देता हूँ default row height equal to eighty, ठीक है, एटी बहुत है मेरे लिए। अब मुझे क्या चाहिए, मैं इसमें आ, एक रो बना लेता हूँ। सबसे पहले पहली रो जो हमारा हेडर होगा, ठीक है। तो मैं इसमें करता हूँ, तो रो के लिए क्या होगा कि आ, सबसे पहली जो रो होगी उसमें तो कॉलम टाइटल्स आएंगे, और इसमें क्या होता है कि मुझे कॉलम्स डिफाइन करने पड़ते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो मैं ले लेता हूँ sheet dot columns equal to, ये होगा एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। इसके अंदर में मेरे पास में जो भी कॉलम्स मतलब मुझे ऐड करना है उसमें तीन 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 चीज़ें पास होंगी हर किसी में, हेडर, की और विड्थ। हेडर जो होगा वो मतलब कॉलम का नेम जो भी होता है, width width of the column, और जो की होगी, की हमने वो रखनी है जो मतलब हमारे पास में जेसन डेटा आएगा, जिस जो हमें डेटा मैप करना है। जैसे आईडी में आईडी मैप करनी है तो आईडी जो जेसन डेटा की आईडी वाली फील्ड होगी की वो और ये वाली की सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं जैसे कर देता हूँ हेडर मैंने पहला कर दिया आईडी, ठीक है।
और की मैं इसमें रखूँगा आईडी। तो जो डेटा मेरे पास में आएगा जो इसमें सेट करना उसमें एक की होनी चाहिए आईडी की, वो इसमें मैप होगी। और विड्थ मैं इसमें कर देता हूँ टेन, ठीक है। वैसे ही आ, दूसरा कर लेते हैं, ठीक है। दूसरा आ गया टाइटल, तीसरा मेरे पास में जो आएगा वो होगा ब्रांड, चौथा आ गया कैटेगरी, पांचवा आएगा प्राइस, छठा आएगा मेरे पास में और रेटिंग, और सातवां आएगा एंड वाला फ़ोटो। और फ़ोटो की जो मैं की रखूँगा वो मैं रखूँगा थंबनेल, या फिर इसका नाम भी मैं थंबनेल ही कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गया। अभी मैं इसमें क्या करूँगा कि बाकी का डेटा ऐड करूँगा, ठीक है। तो डेटा ऐड करने के लिए मैं क्या करूँगा, मेरे पास में जो भी डेटा है वो मैं सेट कर रहा हूँ स्टेट के अंदर इस डेटा में, ठीक है। तो मैं इस डेटा में गया, मैं इस पर मैप कर दूँगा और इसमें इस डेटा के अंदर में मेरे पास में एक की आ रही है प्रोडक्ट्स, जिसमें ये डेटा आ रहा है, ठीक है। मैं इसको मैप कर दूँगा और इसके अंदर में मेरे पास में आएगा प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट का डेटा। अब मैं क्या करूँगा, इसको मैं शीट डॉट, इसका एक मेथड होता है add row, sorry add row, तो मैं इसमें वो वाला जो डेटा मुझे सेट करना है इसमें वो मैं सेट कर दूंगा, ठीक है। तो मैंने कर दिया आईडी में प्रोडक्ट डॉट आईडी, और ये वाली की मैंने बोला था ना जो सेम होनी चाहिए इस की के, ठीक है। जैसे आईडी में आईडी चाहिए तो ये और ये वाली की सेम होनी चाहिए, ठीक है। अब दूसरा आ गया टाइटल, तो प्रोडक्ट डॉट टाइटल। तीसरा आएगा मेरे पास ब्रांड, तो मैं कर देता हूँ प्रोडक्ट ब्रांड।
उसके बाद है कैटेगरी, प्रोडक्ट डॉट कैटेगरी, उसके बाद प्राइस, प्रोडक्ट डॉट प्राइस, और उसके बाद है रेटिंग, प्रोडक्ट डॉट रेटिंग, और इसके बाद हम थंबनेल भी ले लेते हैं, तो प्रोडक्ट डॉट थंबनेल, ठीक है। ये इतना काम हमारे पास में हो गया। अभी मुझे क्या करना है कि आ, इसको मुझे एक्सपोर्ट कर देना है। जैसे ही मेरे पास में फाइल बनी तो एक्सपोर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम एक आ, मतलब हम क्या करेंगे, हम एक आ, इसमें एक मेथड होता है राइट बफर का, हम उसको यूज़ करेंगे और उससे हम एक ब्लॉब बनाएंगे, ब्लॉब क्रिएट करेंगे और उसके बाद में उसको आ, मतलब कि एक टेम्परेरी यूआरएल में सेट कर देंगे और उसके बाद में आ, मतलब एक टेम्परेरी एंकर सेट करेंगे, उस पर जब क्लिक होगा तो वो जो फाइल होगी वो डिफाइन मतलब हमारे पास में डाउनलोड हो जाएगी। आपने शायद पहले किया भी होगा फ्रंट एंड पे कोई भी चीज़ जब डाउनलोड करनी होती है, शायद पिछली वीडियो में भी ऐसे ही किया था। तो वर्कबुक के अंदर में होता है आ, एक मेथड XLSX, ठीक है, क्योंकि हमें इसी में फाइल चाहिए, और इसके बाद में राइट बफर, ठीक है, ये होगा मेथड फंक्शन, और ये है एक प्रॉमिस। तो देन देन में मेरे पास में डेटा आएगा, ठीक है। डेटा के अंदर में हमारे पास में क्या होगा, जो भी डेटा होगा, मतलब बफर बफर डेटा जो भी आएगा हमारे पास में, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्लॉब डिफाइन कर लेते हैं, blob equal to new blob, ठीक है, और इसके अंदर में हम अपना डेटा पास कर देते हैं, ठीक है। और जो दूसरा इसका पैरामीटर होगा उसमें हम टाइप डिफाइन करेंगे कि किस टाइप में हमें चाहिए। तो मुझे चाहिए एक्सेल मतलब जो शीट होती है हमारी, ठीक है, स्प्रेड शीट। तो इसके लिए जो यूज़ होता है, आप मतलब कोड में से कॉपी कर लेना इसको, ये होता है application V N D dot open X M L formats slash office document dot spreadsheet dot sheet, ठीक है। यही रहेगी इसकी वैल्यू। मेरे हिसाब से मैंने स्पेलिंग्स ठीक लिखी हैं, कोई दिक्कत आएगी तो हम बाद में इसको क्रॉस चेक कर लेंगे, ठीक है। अब हमने कांस्टेंट ले लेना है कि यूआरएल, तो यूआरएल में हम रखेंगे विंडो और डॉट यूआरएल, ठीक है। और हम क्या करेंगे, क्रिएट ऑब्जेक्ट यूआरएल, और इसमें हम पास कर देंगे जो हमारा ऊपर ब्लॉब बना हुआ है, ब्लॉब ऑब्जेक्ट है ये ऊपर, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, एक एंकर डिफाइन करेंगे, ठीक है। यूआरएल तो हमारे पास में बन गई ऊपर, ठीक है। अब हम एक एंकर डिफाइन करेंगे, तो मैं क्या करूँगा, डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट, और इसके अंदर में हम एंकर टैग डिफाइन कर देंगे। एक एंकर बन जाएगा और उस एंकर की जो जो एच रेफ होती है या जो लिंक हम एंकर पे सेट करते हैं उसमें हम अपनी यूआरएल सेट कर देंगे, ठीक है। अब उसके बाद में हम क्या करेंगे, एंकर डॉट डाउनलोड, ठीक है, इस पे हम डिफाइन कर देंगे कि जो फाइल का नेम होगा, ठीक है। तो मैं इसका रख देता हूँ download dot X L S X file, ठीक है। जो भी फाइल यहाँ से डाउनलोड होगी उसका यही नाम होगा, आप मतलब वैसे भी रख सकते हैं थोड़ा अलग नाम अपने हिसाब से। और अगला हम करेंगे एंकर डॉट क्लिक, ठीक है। हम यहीं से इसको क्लिक कर देंगे और हमारी फाइल जो होगी वो डाउनलोड हो जाएगी। अब हमें इसको वैनिश करना है विंडो से, तो हम उसके लिए करेंगे window dot U R L dot revoke, और इस यूआरएल को हम रिवोक कर देंगे, ठीक है। तो ये है हमारे पास में टोटल हमारा प्रोसीजर। मतलब सबसे पहले वर्कबुक क्रिएट होगी, उसके अंदर में शीट क्रिएट होगी, शीट के अंदर हम कॉलम्स डिफाइन करेंगे, मतलब कॉलम टाइटल्स, उसके बाद में डेटा उसके अंदर मैप कर देंगे और उसके बाद में इसको डाउनलोड कर देंगे। तो हम इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं। मैंने इसको रिफ़्रेश किया और एक्सपोर्ट कर दिया और हमारे पास में फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है, ठीक है। मैं इसको ओपन करके देखता हूँ तो आप देखेंगे तो डेटा मतलब टाइटल, मतलब जो कॉलम टाइटल्स हैं वो आ चुके हैं और जो डेटा है वो भी आ चुका है, बट कॉलम की विड्थ थोड़ी आ, कम ज़्यादा है तो हम इसको देख लेते हैं। टाइटल के लिए हमें थोड़ी ज़्यादा चाहिए तो इसको मैं ट्वेंटी कर देता हूँ, ब्रांड के लिए फिफ्टीन काफ़ी है, कैटेगरी कैटेगरी के लिए फिफ्टीन काफ़ी है, प्राइस के लिए टेन काफ़ी है, और रेटिंग के लिए टेन काफ़ी है, और थंबनेल के लिए, क्योंकि फ़िलहाल हमारे पास में थंबनेल में क्या आ रहा है, यूआरएल आ रही है, तो इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, इसको मैं थर्टी कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इसको जो हमारी स्प्रेडशीट खुली हुई है इसको क्लोज़ करके हम इसको दोबारा से ट्राई करते हैं कि विड्थ हमारी चल रही है कि नहीं। तो मैंने इसको डाउनलोड किया, अब आप देखेंगे तो विड्थ बढ़ गई है, ठीक है। आ, इसकी टाइटल की अभी भी थोड़ी कम है, इसकी हम थोड़ी सी बढ़ा लेते हैं, बट आप देखेंगे कि विड्थ वाला हमारा जो काम था वो चल रहा है, ठीक है। तो टाइटल वाले को हम कर देते हैं थर्टी ठीक है। और तो इतना इतना हमारा हो गया, मतलब बेसिक जो भी आ, कभी भी आपको XLSX file या फिर excel file export करनी हो तो आप इतने से कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कई बार C S V, C S V में क्या होता है कि ज़्यादा वो होता नहीं है, विड्थ वगैरह सेट कर देंगे, कई बार सिंपल रिक्वायरमेंट भी होती है, तो उस केस में आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़े से स्टाइलिंग ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम स्टाइलिंग सेट करेंगे जो हमारा हेडर होगा। हेडर मतलब कि ये जो हमें दिख रहे हैं ऊपर, ठीक है, ये आईडी टाइटल जो पहली रो है। तो मैं क्या करूँगा, इसमें मैं आ, यहाँ पे जाता हूँ सबसे पहले स्टार्टिंग में ही, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ शीट डॉट गेट रो, ठीक है। तो मेरे पास पहली रो में है वो, ठीक है। और इसके बाद मैं लेता हूँ बॉर्डर, और बॉर्डर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं मैं क्या करूँगा, मैं इसमें अलग अलग टाइप के बॉर्डर रखता हूँ ताकि हम आ, देख सकें कि अलग अलग कलर्स चल रहे हैं कि नहीं, थोड़ा सा मतलब वैसा बनाने के लिए, बढ़िया वाला बनाने के लिए, क्योंकि हम टेस्टिंग के हिसाब से कर रहे हैं तो हम वैसे ही करेंगे। तो मैं स्टाइल इसमें रख देता हूँ थिक, इसमें थिन भी होता है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, बट हमें मतलब नज़र आ जाएगा। उसके बाद कलर, कलर में हम रखते हैं ए आर जी बी और कलर कोड रख देते हैं, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं A R G B code. Top पे ये हो गया। अब मैं लेफ़्ट में रखता हूँ, लेफ़्ट में मैं अलग कलर रखूँगा। स्टाइल मैंने फिर से थिक कर दिया और कलर में मैं ए आर जी बी, ठीक है, अलग कलर रख दिया। उसके बाद मैं बॉटम में ले लेता हूँ, ठीक है, इसमें अलग कलर ले लिया। और बॉटम के अलावा हमारे पास में बचा राइट साइड, तो राइट बॉर्डर में हम ले लेते हैं स्टाइल फिर से थिक, और कलर हम इसमें भी अलग ले लेंगे, ठीक है। तो इतना हो गया हमारे पास में।
ठीक है, इतना हो गया। अभी हम क्या करते हैं, कलर्स देख लेते हैं एक बार कि हमारे पास में चल रहे हैं कि नहीं। तो मैंने इसको रिफ़्रेश किया, एक्सपोर्ट किया और अभी हम इस फाइल को चेक करते हैं। तो आप देखेंगे कि हमारे पास में आ गए हैं कलर्स। लेफ़्ट कलर अलग है, बॉटम वाला अलग है, टॉप वाला अलग है और राइट वाला अलग है। ठीक है, तो मतलब कलर्स वाला काम तो हमारा काम कर रहा है इसमें। अभी हम क्या करेंगे कि आ, जो हमारे पास में ये है आ, जो पहली रो है, इसका हम थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर या फिर आ, मतलब ऐसा जैसे पीला जैसा कलर है, इसको भी हम वहाँ पे भी सेट कर देंगे तो हमें कलर वाली प्रॉपर्टी का पता चल जाएगा। तो इसमें हम करेंगे गेट रो, फिर से हमारे पास फर्स्ट रो ही है। ठीक है, इसमें फिल प्रॉपर्टी यूज़ होती है, तो फिल प्रॉपर्टी में हम एक ऑब्जेक्ट सेट करेंगे और ऑब्जेक्ट में सबसे पहले होता है कि टाइप क्या होगा, तो मैं रखता हूँ पैटर्न। ठीक है, तो मैं पैटर्न रखता हूँ इसमें, आप कोई सा भी चूज़ कर सकते हैं। तो जैसे हम रख लेते हैं डार्क हॉरिजॉन्टल और इसके बाद है एफ जी कलर। ठीक है, इसमें आपने जो भी कलर आपने रखना है वो रख सकते हैं। तो इसमें भी ऑब्जेक्ट पास होगा और ई आर जी भी मैं इसमें रखूँगा। ठीक है, ये थोड़ा आ, मतलब येलो जैसा कलर ही होगा। मैं इसको एक्सपोर्ट करता हूँ और इसको ओपन करता हूँ तो आप देखेंगे थोड़ा येलोइश टाइप का कलर आ गया, जैसा हमारा इस पेज पे भी था। ठीक है, तो ये तो हो गया फिल वाला। अभी हम आ, लास्ट चीज़ एक देख लेते हैं, इसी में हम इसका फॉन्ट भी चेंज करके देख लेते हैं। ठीक है, तो मैं इसको करता हूँ गेट रो, फिर से वन है और इस पर मैं फॉन्ट सेट करता हूँ। ठीक है, इसका नेम मैं जो भी आपको फॉन्ट रखना है तो मैं इसका रखता हूँ कॉमिक सेंस एम एस। ठीक है, और फैमिली हम रख देते हैं फोर, साइज़ कर देते हैं इसका सिक्सटीन, थोड़ा बड़ा हो जाएगा, और बोल्ड कर देते हैं ताकि पता चले कि वही टाइटल है। ठीक है, अब मैं इसको रिफ़्रेश किया, एक्सपोर्ट किया और आप देखेंगे तो ये टाइटल मतलब फॉन्ट चेंज हो चुका है, साइज़ चेंज हो चुका है और बोल्ड हो चुका है। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारे पास में सिंपल जैसा, मतलब जैसा कि हमें चाहिए था फ़िलहाल, जो जो हमने ट्राई किया वो तो हो गया। अभी आ, मतलब स्टाइलिंग हमारे पास में चल गई और हमारे पास में जो क्या बोलते हैं हमारा सिंपल जैसा जो मतलब फॉन्ट वगैरह थे वो भी चल गए। अभी हम एक और चीज़ ट्राई करते हैं। कई बार क्या होता है कि कंडीशनल स्टाइलिंग पूछी जाती है कि जैसे व्हाट इफ़ जो प्राइस है वो अगर 50 से ऊपर हो और 1000 से नीचे हो तो हमें जो सेल्स हैं वो हमें रेड में चाहिए, ठीक है। तो उस केस में हम उसको भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो उस केस में हम थोड़ी सी मतलब कि कंडीशनल स्टाइलिंग लगाएंगे। तो उस केस में हमें एक चीज़ चाहिए, वो जैसे मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ प्राइस कॉलम या प्राइस कॉल रख देता हूँ। तो इसमें आप करेंगे शीट डॉट गेट कॉलम, ठीक है। इसमें आपको पता होना चाहिए कि कौन से कॉलम में प्राइस है। तो हम देखेंगे एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो मैं इसमें पाँच सेट कर देता हूँ, पाँचवा कॉलम है मेरे पास में, तो मेरे पास में ये आ गया। अभी मैं क्या करूँगा, price col dot each cell, जितने भी इसके अंदर में सेल हैं उन पे मैं आइट्रेट कर दूंगा, ठीक है। अभी मैं इसमें लूँगा सेल वैल्यू, सेल की वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो इसके लिए आप करेंगे sorry sheet dot get cell, ठीक है। इसमें आपको सेल का एड्रेस डालना पड़ेगा और एड्रेस आपको इस ऑब्जेक्ट में मिल जाएगा सेल वाले में। तो इसके लिए होता है सेल डॉट एड्रेस में और इसकी वैल्यू, ठीक है। इसके अंदर में आपके पास में सेल की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे आप अपनी कंडीशन लगा दो, जैसे मुझे चाहिए अगर सेल वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन फिफ्टी है और या फिर एंड सेल वैल्यू जो है वो लेस देन वन थाउजेंड है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि अगर वैल्यू फिफ्टी और वन थाउजेंड के बीच में है तो ये क्या करेगी, ये उसको रेड मार्क करना चाहिए। तो मैं इसके लिए करूँगा शीट डॉट गेट सेल। तो इसमें हम मेथड देखेंगे कि एक सेल के अंदर में कैसे आ, मतलब स्टाइलिंग करते हैं। तो तरीका सेम ही रहता है जैसे हमने पिछला देखा था, यहाँ पे गेट रो कर रहे थे, यहाँ पे गेट सेल करेंगे और सेल के अंदर में हम इसका एड्रेस डाल देंगे, ठीक है। इसका एड्रेस आ गया डॉट फिल मेथड और इसमें हम ऑब्जेक्ट सेट कर देंगे एक, जिसके अंदर में सबसे पहले टाइप होगा क्या था पहले पैटर्न, और इसके साथ में पैटर्न मैं इसमें रखूँगा। तो अगर आपको पूरा मतलब ऐसा रेड ही चाहिए तो फिर आप इसको वो भी कर सकते हैं, क्या बोलते हैं, सॉलिड भी कर सकते हैं, पर मैं इसको लाइट डाउन ले लेता हूँ, ठीक है। और इसका एफ जी कलर में इसका जो भी कलर सेट करना है, ठीक है। तो इसमें A R A R A R G B और इसमें रेड कलर डिफाइन कर देते हैं। तो ये रेड कलर का कोड ये होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास में। अभी हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो पुरानी जो शीट्स हमारे पास में डाउनलोड हुई थी उनको क्लोज़ करके हम एक बार फिर से एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो अभी आप देखेंगे तो जो हमारे पास में जो भी हमारी कंडीशन को सेटिस्फाई करती हैं शीट्स मतलब वैल्यूज़, वो हमारे पास में थोड़ी रेडिश टाइप हो गई हैं, ठीक है। अगर आप इसको सॉलिड करेंगे तो ये पूरा मतलब वो हो जाएगा रेड। जैसे मैंने लाइट डाउन रखा है ना, तो मैं इसको एक बार सॉलिड करके देखता हूँ। एक्सपोर्ट किया, ओपन किया, तो अभी आप देखेंगे पूरा रेड हो गया है, ठीक है। पर मुझे ऐसे ही ठीक है, थोड़ा सा सही टाइप, ठीक है। अब बाकी चीज़ें तो होगी हमारे पास में, मैक्सिमम चीज़ें मतलब कवर हो गई जो बेसिक ज़रूरत होती है किसी भी excel फाइल में। इसके अलावा एक चीज़ बची हमारे पास में कि अगर फ़ोटो डालनी हो तो क्या कर सकते हैं कि अभी तो हमारे पास में जैसे यहाँ पे यूआरएल है ना, व्हाट इफ़ कि हमें अगर फ़ोटो ही प्रिंट करनी है, दिखानी है वहाँ पे, तो उस केस में हमारा क्या होता है कि हमें इसका ऐड इमेज वाला एक मेथड होता है, वो हमें देखना पड़ना, ठीक है। तो ये जो ऐड इमेज वाला है इसको मैं आ, दूसरे पार्ट में एक्सप्लेन करूँगा क्योंकि वो भी थोड़ा सा लंबा है, ठीक है, मतलब उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, दस पंद्रह मिनट, तो हम उसको इसके दूसरे पार्ट में आ, कवर कर लेंगे। अभी के लिए इतना ही जो सिंपल फंक्शनैलिटी थी, स्टाइलिंग प्लस जो हमारे पास में स्टाइलिंग मतलब main styling plus export Excel file, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, कोई क्वेश्चनिंग वगैरह हो तो भी कमेंट कर देना। अगर कोई हेल्प चाहिए हो तो आप मेरा इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक जो है वो चैनल के डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड किया हुआ है, ठीक है। तो अगली वीडियो में मतलब दो वीडियोस मैं एक एक दिन के बाद ही डाल दूंगा, ठीक है, ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय।